आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Using determinants find the area of the triangle with vertices. तो यहाँ पर हमें क्या करना है, एरिया ऑफ triangle फाइंड करना है। तो फॉर्मूला क्या होता है, अगर हमारे पास पॉइंट हो x one y one, x two y two and x three y three, ये तीन पॉइंट होंगे तो एरिया ऑफ triangle क्या होता है, equal to one by two and matrix इस फॉर्म की होती है हमारे पास x one y one, x two y two and x three y three. यहाँ पर होता है वन वन वन। अब हम यहाँ से क्या करेंगे, इसका क्या फाइंड करेंगे, एरिया। तो हमारे पास एरिया इक्वल टू क्या आएगा, area equal to one by two and value put करेंगे, एक्स वन वाई वन की वैल्यू क्या होगी, zero zero one two three one and zero five one. अब हम यहाँ से क्या करेंगे, expand with respect to R one, row one के रिस्पेक्ट में इसका एक्सपेंशन करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, तो रो वन का फर्स्ट एलिमेंट क्या है, पहले तो लिखेंगे delta equal to one by two, row one का फर्स्ट एलिमेंट जीरो है तो यहाँ पर जीरो लिखेंगे, सारे टर्म जो मल्टीपल में आएंगे जीरो हो जाएंगे, माइनस सेकेंड टर्म क्या है जीरो, तो वो भी जीरो हो जाएंगे, प्लस थर्ड टर्म है वन, तो वन से नीचे की वैल्यू हाइड करेंगे, लेफ्ट की वैल्यू हाइड करेंगे, वैल्यू क्या बचेंगी हमारे पास two three zero five. Cross multiplication होगा, टू इंटू फाइव कितना होगा ten, minus three into zero is zero. तो हमारे पास यहाँ से डेल्टा इक्वल टू क्या आएगा, one by two in bracket ten minus zero equal to कितना आएगा फाइव यूनिट स्क्वायर। तो ये हमारे पास एरिया आ जाएगा। ना ऑप्शन चेक करेंगे तो ऑप्शन ट्रू होगा यहाँ पर ऑप्शन थ्री।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।